नमस्कार, पॉलिटिकल बुलिटिट में आपका स्वागत हैं और आज बात करेंगे एक ऐसे नेता की जो इन दिनों राजस्थान ही नहीं बलकि पूरे देश की मीडिया पर चाय हुए है अलांकि यह पहले भी कई बार चर्चाओं में आए लेकिन पिछले दो दिनों की बात करें तो यह जबर्दस तरीके से सोसल मीडिया पर ट्रेंडिंग हो रहे हैं मैं बात कर रहा हूँ एक ऐसे नेता की जो छे बार विदायक रहे और दो बार मंत्री रहे जी हा मैं बात कर रहा हूँ पच्छी मीराजस्थान की गुड़ा मलाने विदान सवा छेत्र के विदायक हैमाराम चोधरी की हैमाराम चोधरी अब सोशली मीडिया पर क्यों चाये हुए हैं उसको लेकर पहले बात करेंगे और हैमाराम चोधरी को लेकर जो कल बाते हुई कि हैमाराम चोधरी दिल्ली जाकर के एक बड़े नेता से उन्होंने मुलाकात की है और ऐसा बताया जा रहा है कि हैमाराम चोधरी एक ऐसा निर्णे लेंगे जिस से पूरे मारवार ही नहीं बलकि राजस्थान की सियासी गलियारों में एक भूचाल आ जाएगा उस मुद्दे को लेकर भी बात करेंगे लेकिन सबसे पहले हैमाराम क्यों चाहे हुए दर असल हैमाराम चोधरी ने वर्ष 2013 के विदानसवा चुनाओ में ये इस बात का ऐलान कर दिया था कि इस वार मैं चुनाओ नहीं लड़ना चाहता हूँ जिसके बाद हैमाराम चोधरी को रहुल गांदी ने फोन किया कि आपको चुनाओ लड़ना ही पड़ेगा तब हैमाराम चोधरी ने चुनाओ लड़ा और उसके बाद वर्ष 2018 में हैमाराम चोधरी फिर इस बात को लेकर चुनाओ उसे 2 साल पहले इस बात को लेकर कहने लगे सबाव में ये बात भी कहने लगे कि मैं अब चुनाव नहीं लड़ना चाहता हूँ किसी और को मौका मिलना चाहिए और उस दर्म्यान हैमाराम चोधरी का ऐसा कहना था कि सचिन पाइलट कई बार मेरे घर आए मेरे समर्थक मेरे घर के आगे दरना दे कर बेट गए आता हूं और गुडा मालाने से किसी इस्थानी को मौका मिलना चाहिए और किसी नए चेहरे को हैं वह मौका मिलना चाहिए मैने खूब राजनिति कर ली और अब मुझे चुनाव नहीं लड़ना है क्योंकि सांती से जिस तरीके से मैंने जो काम हुआ वो किये जिनका काम करना था कईयों के हुई कईयों के नहीं हुई मेरे से जितना अच्छा था मैंने कर दिया अब मुझे चुनाव नहीं लड़ना है इस बात की चर्चाएं तो चल रही थी लेकिन ऐसा में चर्चाएं ये भी आ रही थी कि हैमा राम चोधरी अपनी बेटी एडवोकेट सुनीता चोधरी को चुनाव लड़वाना चाहते हैं या फिर ताजा राम चोधरी जो गुड़ा मलानी से दाविदारी कर रहे हैं उनको टिकट दिलाना चाहते हैं या फिर वाकई में हैमाराम चोधरी वर्ष 2013 और 2018 में जिस तरीके से बात कर रहे थे उस तरीके के बात करके फिर से चुनाव लड़ना चाहते हैं कई परकार की चर्चा है राजदिती गलियारय में हुई ज़र हैमाराम चोधरी ने ये बात कहना सुरू कर दिया था कि मुझे गुड़ामालानी से चुनाव नहीं लड़ना है तो इस परकार की कई बाते सामने आई अब दो दिन पहले हैमाराम चोधरी के समर्थकों ने गुड़ामालानी उफखंड मुख्यले पर एक बड़ी सबा का आयोजन किया और उस सबा में हैमाराम चोधरी को बुलाया गया और हैमाराम चोधरी जब भाशन दे रहे थे तब उन्होंने कहा कि अब मुझे चुनाव नहीं लड़ना है अब किसी और को मौकात मिलना चाहिए इतनी बात करी दी कि वहाँ पर जो जनता थी उन्होंने इस बात को लेकर इंकार कर दिया कि नहीं हम इस बात से नहीं मानेंगे आपको चुनाव लड़ना ही पड़ेगा तो हैमाराम चोधरी ने अपना संबोधन बीच में छोड़ दिया और वो नीचे जाकर बैट गए इस दर्मियान कई लोग वहाँ पर आए उन्होंने अपनी पगड़ी हमाराम के सामने रखी कई लोग उनकी गोद में सर रखकर रोने लगे और कई लोगों ने हमाराम के सामने हाथ भी जोड़े कि सहाब आपको तो चुनाव लड़ना ही पड़ेगा तमाम बातों के बीच जो गतीरो चलता करीब 2-3 घंटे दे गतीरो चला उसके बाद हमाराम चोदरी ने फिर से बासन दिया और कहा कि जिसको पार्टी टिकेट देगी पहले टिकेट तो मिलने दो टिकेट किसको देती है उसके बाद तै करेंगे और उसके बाद वांके सबा जो हैं विसर जिद्ध हो गई इन तमाम चर्चाओं के बीच एक चर्चा कल रात को सोसल मीडिया पर तेजी से वायरन होने लगी वो भी हैमाराम चोधरी को लेकर ये सोसल मीडिया पर बाता की जा रही थी कि हैमाराम चोधरी दिल्ली में जाकर के एक बड़े चहरे से उन्हों में आ सकता हूँ ऐसी चर्चाएं थी ऐसी राजनेती गलियार में बाते हो रही थी हमने हैमाराम चोधरी से जुड़े सुत्रों से ये बात जाननी चाही तो क्या बात निकल कर सामने आई हैं वो भी हम आपको बताएंगे और ये बातने जब सोसल मीडिया पर जो हो रही थी व हैमाराम चोधरी ने किसी बड़े चेहरे से मुलाकात नहीं की और उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी के नेतां से ही दिल्ली में मुलाकात की हैं इस बात को लेकर कोई पुक्ता बात सामने नहीं आई हैं कि हैमाराम चोधरी ने किसी दूसरी पार्टी के बड़े चेहरे से मु कह सकते हैं क्योंकि हमारी सुत्रों की माने तो इस बात में कोई सच्चाई नहीं थी अब हैमाराम चोधरी ने दो दिन पहले जब ये कहा हो कि मुझे इस बार जो हैं वो चुनाव नहीं लड़ने हैं तो हैमाराम चोधरी दिल्ली जाकर के कॉंग्रिस के नेताओं के साथ क्यों मुलाकात कर रहे हैं वो किस्टे टिकेट की पैरवी कर रहे हैं या फिर इसके लिए वहां गए हो कि भही मुझे इस बाट टिकेट मत देना मैं चुनाव नहीं लड़ूँगा इन बातों की सच्छाई या तो हैमाराम जानते है या फिर ह इन नेताओं से मुलाकात की हैं उन नेताओं को पता होगी अगर हैमाराम चोदरी की बात कर रहे हैं तो हैमाराम चोदरी की जो छवी हैं इस पूरे मारवाड में और विशेशकर उनकी विदान सभाचेत्र में वो इस परकार की रही हैं कि वो हमेसा इमानदार और पारे से कर दी हो लेकिन एक नेता ऐसा जो ये कह रहा है कि मुझे जो है वो टिकेट नहीं चाहिए और मैं चुनाव नहीं लड़ना चाहता हूं अब कॉंग्रेस की जब पहली सूची जारी होगी उसके बाद ये तेह हो जाएगा कि गुड़ामारानी विदान सभाच्षेतर क का नाम आता है अगर आता है तो कहीं न कहीं हैमाराम चोदरी का अगर नाम नहीं आता तो हैमाराम की बातों में कितना दम था ये बात स्पष्ट हो जाएगी लेकिन अगर बात गुड़ामारानी का जो नाम है वो कॉंग्रेस की पहली सूची में नहीं आता है तो आने वाले दिनों में कुछ अलग ही देखने को मिल सकता है